हेलो साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे हो आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की ये क्लास बीएड फर्स्ट ईयर की है, जिसके अंदर आज हम पेपर सेकंड का एक टॉपिक कवर करेंगे, वृद्धि और विकास यानी कि ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। ये टॉपिक आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर बार यहाँ से प्रश्न देखने को मिलता है, तो आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। और साथ ही आप सबको पता है कि बीएड का जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो फिल करवा दिया गया है। कल उसकी लास्ट डेट थी, 12 जुलाई को फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट थी। तो आई होप आप सब ने अपने फॉर्म को फिल कर लिया होगा। अब आपके पास ज़्यादा समय नहीं बचा है, अब आप सब सिर्फ अपना रिवीजन कीजिए, क्योंकि अब कुछ ही दिनों में आपका जो स्कीम है वो दे दिया जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो आपकी परीक्षाएं अब काफ़ी करीब हैं, बस आप रिवीजन करते रहिए। तो चलिए आज की ये क्लास को स्टार्ट किया जाए, जानेंगे वृद्धि और विकास में क्या अंतर है। देखिए प्रश्न आपको इस प्रकार से देखने को मिलेगा, वृद्धि और विकास में अंतर को स्पष्ट कीजिए। अब देखिए वृद्धि और विकास क्या है, तो वृद्धि जो होती है जिसे हम इंग्लिश में ग्रोथ कहते हैं और विकास जिसे हम डेवलपमेंट कहते हैं। तो आइए देखिएगा यहाँ पर हम डिफरेंस जानेंगे वृद्धि और विकास का। तो सबसे पहले वृद्धि के बारे में जान लेते हैं, वृद्धि क्या है। वृद्धि क्या है, पहले पॉइंट में लिखा गया है कि वृद्धि, देखिए यहाँ पर ग्रोथ की स्पेलिंग अगर आप सब देख रहे होंगे तो मिसप्रिंट हुई है, जी आर डब्ल्यू ओ लिखा है जबकि जी आर ओ डब्ल्यू होता है, तो ये आप ध्यान दीजिएगा, ऐसे ही मिसप्रिंट हो जाया करते हैं। वृद्धि क्या है, एक ऐसी प्रक्रिया है जो जीवन भर ना चलकर एक निश्चित आयु तक ही जारी रहती है। वृद्धि जो है वो जन्म से लेकर मृत्यु तक नहीं चलती, जबकि जो विकास है वो जन्म से लेकर मृत्यु तक चलता है। तो इसमें अंतर क्या है, वृद्धि जो है वो एक निश्चित आयु, जब आपकी ग्रोथ हो जाती है एक निश्चित समय तक आपकी जो ग्रोथ है, शरीर की ग्रोथ है वो हो जाती है, उसके बाद वृद्धि रुक जाती है। उसके बाद शारीरिक वृद्धि क्या होती है, रुक जाती है। शारीरिक परिपक्वता ग्रहण करने के पश्चात वृद्धि रुक जाती है, लेकिन विकास नहीं रुकता है। वृद्धि के साथ यह आवश्यक नहीं है कि विकास भी हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वृद्धि भी हो रही है और साथ ही विकास भी हो रहा है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। कहीं कहीं पर किसी किसी बच्चे में आप देखते होंगे वृद्धि तो हो गई है, बच्चा काफ़ी लंबा हो गया है, लेकिन उसका जो दिमाग है अभी इतना ज़्यादा नहीं बढ़ा है, उसकी मेंटल आप कह सकते हो उसका जो मानसिक स्थिति उसकी है इतनी ज़्यादा वो परिपक्व नहीं हुआ है। तो इस तरीके से वृद्धि के साथ विकास हो ऐसा आवश्यक नहीं है। जैसे यदि कोई बालक जो है वो मोटा हो जाता है तो उसके मोटापे के कारण उसकी कार्य कुशलता का विकास नहीं हो सकता कि यदि बच्चा इतना मोटा है तो ये ज़रूरी है कि वो बच्चा बहुत सारा काम कर लेगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। इसलिए वृद्धि विकास के साथ लेकर नहीं चलती है।
वृद्धि की प्रक्रिया को विकास की संपूर्ण प्रक्रिया का एक चरण कहा जा सकता है, यानी कि विकास के अंदर ही वृद्धि शामिल हो जाती है। इसलिए वृद्धि शब्द बहुत विस्तृत ना होकर एक सीमित अभिप्राय के लिए शब्द है। ये शब्द जो है वृद्धि इतना बड़ा शब्द नहीं है या फिर इसका अर्थ इतना बड़ा नहीं है जितना कि विकास का अर्थ है। अगला पॉइंट है कि वृद्धि शब्द का प्रयोग प्रायः परिणाम अथवा मात्रा के परिवर्तनों हेतु किया जाता है, अर्थात वृद्धि सॉरी व्यक्ति की लंबाई कितनी है, भार, आकार, शरीर आदि में वृद्धि के अंतर्गत चर्चा की जाती है। जैसे वृद्धि क्या होती है, आपके शरीर की वृद्धि यानी कि ग्रोथ होती है, आप कितने लंबे हुए इसका हम मात्रात्मक कर सकते हैं, उसकी मात्रा जान सकते हैं, आपकी लंबाई कितनी है इसको मापा जा सकता है, आपका वेट कितना है इसे भी मापा जा सकता है। तो इस तरीके से जो वृद्धि है इसे हम किसी ना किसी तरीके से मात्रा और परिणाम में परिवर्तन कर सकते हैं, जबकि विकास में ऐसा नहीं किया जा सकता। वृद्धि शब्द शरीर के किसी एक पक्ष में होने वाले परिवर्तन को प्रदर्शित करता है। आपके जो लंबाई है या फिर आपका भार कैसा है, आपका आकार कैसा है, इसमें हम किसी एक अलग-अलग चीज़ों को, अलग-अलग पक्ष को शरीर के हम देख सकते हैं या फिर प्रदर्शित होता है हमें। अगला पॉइंट है कि वृद्धि की प्रक्रिया के अंतर्गत होने वाले परिवर्तनों को हम स्पष्ट देख सकते हैं, जबकि विकास कितना हुआ है, किसी का दिमाग कितना बढ़ा है, ये चीज़ हम नहीं देख सकते। और जो वृद्धि है, जैसे व्यक्ति कितना लंबा हुआ है, कितना मोटा है, वो चीज़ हम देख सकते हैं। तो इस तरीके से वृद्धि क्या है, वृद्धि को हम स्पष्ट देख सकते हैं, इसे मापा तोला भी जा सकता है, जैसे बालक की लंबाई या भार। इस तरीके से वृद्धि को हम माप तोल सकते हैं, वृद्धि को देख सकते हैं, जबकि विकास को हम देख नहीं सकते और विकास जीवन भर चलता है। आगे आइएगा, यहाँ पर हम विकास के बारे में भी जानेंगे। तो वृद्धि आपको पता चल गई कि वृद्धि क्या है। वृद्धि क्या है, जो निरंतर नहीं चलती, यानी कि जन्म से मृत्यु तक नहीं चलती, बीच में एक निश्चित उसका टाइम होता है, निश्चित प्रक्रिया होती है, वह रुक जाती है। ग्रोथ क्या है, एक निश्चित समय पर रुक जाती है। लेकिन विकास यानी कि डेवलपमेंट ये जीवन भर चलता है। विकास की प्रक्रिया निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जो जीवन भर चलती है। शारीरिक परिपक्वता ग्रहण करने के बाद भी यह जारी रहती है। आपकी जो ग्रोथ है वो रुक जाती है, विकास फिर भी जारी रहता है। मतलब कहने का ये है कि आप जीवन भर कुछ ना कुछ सीखते रहते हो और सीखना जो है वो ये कार्य, सीखने का कार्य आप अपने दिमाग से करते हो, तो आपका जो दिमाग है ये बढ़ता रहता है दिन भर, पल पल, हर टाइम। आप कह सकते हैं कि जीवन में कभी भी किसी भी क्षण आप कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। इसके लिए आपको ग्रोथ की आवश्यकता नहीं है। तो इस तरीके से विकास जीवन भर चलता है। विकास भी वृद्धि के बिना नहीं हो सकता। जैसे कि एक एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया है कि बहुत से बालक शारीरिक रूप से नहीं बढ़ते हैं, परंतु मानसिक, सामाजिक और संवेगात्मक रूप से अधिक परिपक्व दिखाई पड़ते हैं। तो इस तरीके से यह आवश्यक नहीं है कि बच्चा जो है उसकी ग्रोथ हुई है तभी डेवलपमेंट होगा। तो ये जो विकास है ये वृद्धि के बिना भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर क्या लिखा है, विकास भी वृद्धि के बिना नहीं हो सकता। ये पॉइंट यहाँ पर गलत लिखा है, विकास वृद्धि के बिना भी हो सकता है, क्योंकि इन्होंने जो एग्जाम्पल यहाँ पर बताया है इससे तो यही स्पष्ट होता है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर जो नहीं है ये काट देंगे। विकास वृद्धि के बिना भी हो सकता है, क्योंकि विकास के अंदर हम क्या करते हैं, कुछ ना कुछ सीखते हैं, चाहे वो मानसिक प्रक्रिया के अंदर हो, सामाजिक या संवेगात्मक रूप से हम परिपक्व होते हैं तो कुछ ना कुछ सीखते हैं। विकास शब्द स्वयं में ही बहुत विस्तृत शब्द है, बहुत बड़ा शब्द है और वृद्धि की इस प्रक्रिया को ही उप प्रक्रिया कही जा सकती है। कहने का मतलब ये कि वृद्धि जो है विकास के अंदर ही शामिल हो जाती है। इस प्रक्रिया में सभी प्रकार की उन्नति सम्मिलित होती है। विकास केवल शब्द केवल मात्रा अथवा परिणाम से संबंधित परिवर्तनों हेतु किया जाता है, बल्कि यह जो बालक के व्यक्तित्व के सभी पक्षों में, यहाँ पर वृद्धि की बात हुई है कि वृद्धि शब्द केवल मात्रा और परिणाम से संबंधित परिवर्तनों हेतु प्रयोग किया जाता है, लेकिन जो विकास है, विकास बालक के व्यक्तित्व के सभी पक्षों में उन्नति के लिए प्रयोग होता है, अर्थात इसमें परि, परिमाणात्मक और गुणात्मक पक्ष शामिल रहते हैं। विकास शब्द व्यक्ति के व्यक्तित्व में संपूर्ण परिवर्तनों को संयुक्त रूप से प्रदर्शित करता है। विकास गुणात्मक पक्ष होने के कारण दृष्टिगत नहीं होता, मतलब जैसे हमें वृद्धि दिखाई पड़ती है कि कौन सा बच्चा कितना लंबा हो गया है या फिर वो बच्चा कितना मोटा है, भार उसका कितना है, ये चीज़ें हम देख सकते हैं, लेकिन जो विकास है वो हम नहीं देख सकते। ये अनुभव से पता किया जा सकता है, ये हम जान सकते हैं व्यक्ति से बातचीत करके या फिर उसके चीज़ों को देख करके हम नहीं पता कर सकते कि विकास उसका कितना हुआ है, जबकि वृद्धि को ऐसे देख कर जाना जा सकता है। ऐसा हम व्यक्ति के व्यवहार में आए परिवर्तनों के निरीक्षण द्वारा ही कर सकते हैं। विकास का अगर हमें ज्ञान करना है कि किस व्यक्ति का कितना विकास हुआ है या किस बच्चे का कितना विकास हुआ है, ये हम व्यक्ति के व्यवहार से ही पता कर सकते हैं। विकास को हम किसी मापक द्वारा माप और तोल नहीं सकते, जिस प्रकार वृद्धि में वृद्धि में किया जाता है। तो वृद्धि में मापा तोला जाता है, जबकि विकास में हम माप तोल नहीं सकते। तो इस तरीके से हमने बहुत सारे यहाँ पर अंतर देखे हैं वृद्धि और विकास के, ग्रोथ और डेवलपमेंट क्या है। I hope आपको यहाँ से बहुत सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी और आपका रिवीजन भी हुआ होगा अगर आप सबने अच्छे से अपने टॉपिक को कवर किया है। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अगली क्लास में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।